Hello everyone, welcome to real concept. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं पार्ट सिक्स के बारे में। किसके पार्ट सिक्स के बारे में? हमारे चाल, समय और दूरी, चाल, समय और दूरी, इनके पार्ट सिक्स के बारे में हम लोग बात करने वाले, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और हाँ, याद रखना ये मोस्टली आपके polytechnic iert दोनों में आता है, ठीक है। तो याद रखना कि ये एक ऐसा ये एक ऐसा पॉइंट है, यानी कि नाव तथा धारा, ये एक ऐसा पॉइंट है जो आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है। एक बार तो मतलब एक क्वेश्चन तो बनता ही बनता है। देखो दो पॉइंट बनते हैं आपकी चाल, समय और दूरी से। एक तो बनता है आपका रेलगाड़ी का, किसका? रेलगाड़ी का, यानी किसका? ट्रेन का, ठीक है, ट्रेन का बनता है। और एक बनता है नाव का, यही दो बनते हैं, ठीक है। बोट का, बोट या फिर धारा, धारा यानी स्ट्रीम्स, ठीक है। तो ये दो पॉइंट, ये दो दो टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं। और ये सभी को पता है कि भाई रेलगाड़ी हम लोगों ने ख़त्म कर लिया है, ठीक है, बड़े आराम से ख़त्म किया है और कोई दिक्कत वाली बात नहीं हुई उसमें। अगर कोई दिक्कत होती है तो क्वेश्चन भेजते हो, बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। और डाउट सेशन लिया जाएगा। और साथ के साथ ये आपका नाव का, नाव का आज कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि एक ही वीडियो में आपका कंप्लीट होने वाला है, ठीक है, एक ही वीडियो में आपका कंप्लीट होने वाला है। तो ध्यान से देखना इसको। इसमें सेम वही लॉजिक है जो आपका ट्रेन में था, ठीक है, बस उसको ध्यान से देखते रहना। मैं इसके बारे में बात करूंगा थोड़ा सा। इसमें क्या होता है, एक <clears throat> जब हम लोग नाव मतलब दो ट्रेन्स की बात करते हैं, वो आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं, एक एक अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, ठीक है, या तो फिर एक सेम डायरेक्शन में जाते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पर भी वही कहानी है। यहाँ पर क्या होता है कि एक साइड में हमारा क्या जाता रहता है, बोट जाता रहता है, बोट जाता रहता है, और दूसरे साइड में आपका क्या जाता रहता है, स्ट्रीम, ठीक है, यानी कि धारा और आपका नाव। यही होता है कहानी। इसमें क्या होता है कि देखो सेम वही कहानी है कि धारा अपोजिट डायरेक्शन में जाए, ठीक है, या फिर सेम डायरेक्शन में जाए धारा के, मतलब धारा नाव के, आई मीन नाव, नाव जो है धारा के अपोजिट डायरेक्शन में जाए या फिर सेम डायरेक्शन में जाए, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट को आपको कंसीडर करके चलना पड़ेगा। और तीसरी पॉइंट ये है कि इन दोनों में कहानी क्या बनती है, इन दोनों में कहानी सेम वैसे ही बनती है, ठीक है, यानी कि इसके चाल के माइनस में इसके चाल, ठीक है। अब मैं बात करूं यहाँ पर जो नाव की चाल होती है वो किस में होती है, नाव की चाल जो होती है वो शांत में, शांत धारा में होती है, ठीक है, शांत धारा में या फिर शांत जल में कह सकते हो आप, सिंपल, ठीक है, शांत जल में जल में जो चाल होती है, शांत जल में जो चाल होती है वो नाव की चाल होती है, सिंपल। और अगर हम वहीं पर कह दें, एक मान लो कोई रिवर है, ठीक है, और एक है आपका पॉन्ड यानी कि तालाब, ठीक है। अगर पॉन्ड की बात करें तो वहाँ पर क्या है, शांत जल, तो वहाँ पर नाव कैसे भी चलाओ आपकी वही स्पीड रहेगी जो नॉर्मली रहती है नाव की, ठीक है। और अगर मैं कह दूं कि रिवर में चलाना है, रिवर आपका फ्लो है उसमें, ठीक है, उसमें द, उसमें क्या है, बहाव है, और बहाव क्या करता है, अगर उसके डायरेक्शन में गए तो आपको बहा ले जाएगा, या फिर अपोजिट डायरेक्शन में गए तो आपको वो अपोज करेगा, वो रोकेगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर यहाँ पर बातें समझ में आ रही हैं। तो चलो अब हम मेन पॉइंट पे चलते हैं कि अगर मान लो इनको माना जाए, माना जाए कि भाई शांत जल में नाव की चाल x मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, शांत जल में, शांत जल में नाव की चाल। देखो अगर किसी को उतना अच्छे से विजिबल नहीं भी हो पाता है, मान लो आपकी क्वालिटी लो है या फिर कुछ और है, तो बात क्या है कि अगर मैं जो बोलता हूँ उसको आप लिखते चलो साथ में साथ, ठीक है, तो आपको नोट्स प्रॉपर बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। यहाँ क्या लिखा है, शांत जल में नाव की चाल, हम क्या मान लेते हैं, मान लेते हैं कोई x किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, या फिर मीटर किलोमीटर मीटर पर सेकंड में मान सकते हो, या फिर किलोमीटर प्रति घंटा। अब हम बात करें, अब हम कहते हैं कि धारा की चाल, क्या, धारा की चाल, अब कहते हैं धारा की चाल अगर मान लो आपकी y किलोमीटर प्रति घंटा है, क्या है, y किलोमीटर प्रति घंटा है, तो अब हम कह सकते हैं कि धारा की दिशा में नाव की चाल, सिंपल सी बात है, बिल्कुल। पहला केस बनता है धारा की दिशा में, ठीक है, यानी कि डायरेक्शन ऑफ फ्लो, समझ रहे हो, धारा की दिशा में नाव की चाल, नाव की चाल। हिंदी और अंग्रेजी में टेंशन वाली बात नहीं है, यहाँ पर सभी जानते हो कि शांत जल क्या होता है, ठीक है, एकदम स्थिर, और फिर उसका धारा की चाल यानी स्ट्रीम, ठीक है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम्स, और यहाँ पर नाव की चाल यानी कि <clears throat> speed of boat. Speed of boat हमने मान लिया है एक्स किलोमीटर पर पर घंटे, और उसके बाद आपका स्पीड ऑफ स्ट्रीम्स की बात करें वहाँ वाई किलोमीटर पर घंटे। अब हम धारा की दिशा में अगर यानी कि साइड सेम डायरेक्शन में बात करें, सेम डायरेक्शन में किसके किसके, मैंने बताया ना, एक धारा की एक धारा का डायरेक्शन होता है, एक नाव का होता है, ठीक है, सेम डायरेक्शन की बात हो रही है। अगर सेम डायरेक्शन में हो दोनों, ठीक है, धारा और नाव अगर सेम डायरेक्शन में हो तो उनकी चाल क्या होगी भाई, फ्लो के हिसाब से अगर आप बह रहे हो उनके हिसाब से, तो उनकी स्पीड पकड़ के रखे ही हो। कोई नॉर्मल मान लो नाव मैंने डाल दिया उसमें, ठीक है, और छोड़ दिया और पानी बह रहा है तो वो उसी स्पीड से जाएगा ना। और फिर अगर मैंने कहा कि उसको हम चला देते हैं, उसको क्या करते हैं, उसी में चला देते हैं, तो वो उससे भी स्पीड में जाएगा, यानी कि वो उसकी स्पीड तो चलेगा ही, यानी कि धारा की चाल तो चलेगा ही, धारा की चाल तो चलेगा ही, प्लस अपनी चाल भी चलेगा, ठीक है। या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि अपनी चाल चलेगा ही, अपनी चाल चलेगी प्लस धारी की, धारा का भी चाल चलेगी, ठीक है, धारा की भी, स्ट्रीम की भी चाल चलेगी, सिंपल। तो दोनों को ऐड हो, दोनों का स्पीड जो होगा वो ऐड हो जाएगा, सिंपल सी बात है, अगर सेम डायरेक्शन में हुआ। अब यहाँ पर देखो हमारे में, देखो जब हम रेलगाड़ी की बात कर रहे थे वहाँ क्या हो रहा था, वहाँ क्या हो रहा था, अगर हम सेम डायरेक्शन में लेके जाते तो उनकी स्पीड क्या होती थी, घट जाती थी, लेकिन यहाँ जस्ट अपोजिट है, इसीलिए नाव और रेलगाड़ी में क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, क्योंकि वहाँ से कॉन्सेप्ट जस्ट अपोजिट होता है, बट उसको थोड़ा सा ध्यान में रखना होता है ये बात, और जो कि लोग नहीं रख पाते। तो नाव में क्या, नाव और, और रेलगाड़ी में केवल यही डिफरेंस है कि उसमें क्या होता है, उसमें होता है कि अगर सेम डायरेक्शन में चल रहे हो तो उनकी स्पीड घट जाती है, लेकिन यहाँ पर अगर सेम डायरेक्शन में जा रहे हो तो इनकी स्पीड बढ़ जाती है, सिंपल। अब हम कहें कि <clears throat> अपोजिट डायरेक्शन में, किसमें, अपोजिट है, यानी कि धारा के विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में, दिशा में नाव की चाल, किसकी, नाव की चाल क्या हो सकता है भाई, धारा एक तरफ जा रही है, नाव दूसरी तरफ जा रही है, ये अपोज करेगी, कौन, धारा जो है वो आपका नाव को अपोज करेगी, यानी कि हम सीधे कह सकते हैं x माइनस वाई, यानी कि उन दोनों का डिफरेंस कुल मिला के सीधे सीधे कहो तो उन दोनों का डिफरेंस किलोमीटर पर आवर, सिंपल सी बात है। तो यहाँ से ये तीन, ये दो पॉइंट बनते हैं बेसिक, एकदम सबसे बेसिक यही दो पॉइंट है, ठीक है। अब इन्हीं दो पॉइंट को आप नोट करोगे, ठीक है। यहाँ पर नाव की चाल क्या है, एक्स किलोमीटर, धारा की चाल वाई किलोमीटर मान लेते हैं। तो धारा की दिशा में नाव की चाल एक्स प्लस वाई और धारा के विपरीत दिशा में, यानी किसमें, अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, डायरेक्शन में नाव की चाल क्या होगी, x x minus Y, simple, दोनों का डिफरेंस। चलो अब ये पॉइंट आप लोग नोट करें, फिर हम चलते हैं क्वेश्चंस पे, ठीक है। एग्जाम्पल के साथ साथ हम लोग सारे क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैं उन सारे क्वेश्चंस को <clears throat> एक एक करके बताऊंगा। देखो टाइप ऑफ क्वेश्चंस मैं बताऊंगा, ठीक है। और बाकी रही बात आपके प्रैक्टिस की तो वो आप खुद करोगे, ठीक है। यानी कि आप क्वेश्चंस ढूंढोगे, आपकी बुक में कहीं भी हो, ठीक है, आपके पीपीटी जो हम यानी पीडीएफ में हम जो लोग देंगे, ठीक है, तो वो सारे के सारे आप ढूंढोगे, सारे क्वेश्चंस वहाँ से करोगे, जो जो क्वेश्चंस फंसेगा वो आप भेज देना, ठीक है। सारे फिर डाउट सेशन में आपके एक एक करके लिया जाएगा। चलो अब हम बात करें एग्जाम्पल की। अगर हमने एग्जाम्पल की बात की तो इसमें क्या कहता है, ध्यान से देखना। एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इसको आप लोग स्क्रीन पर देखना, ठीक है। दिख रहा होगा कि एक नदी का बहाव, एक नदी का बहाव तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। कितना? नदी का बहाव जो है, नदी का बहाव, ये क्वेश्चन नंबर एक है, याद रखना, ठीक है। नदी का बहाव कितना है? तीन किलोमीटर प्रति घंटा। नदी का बहाव का मतलब क्या है भाई? स्पीड ऑफ स्ट्रीम की बात कर रहा है। किसकी? स्ट्रीम की, यानी कि धारा की चाल बात कर रहा है यहाँ पे। इसको नदी का बहाव यानी कि हम धारा की चाल भी कह सकते हैं। धारा की चाल कितनी है? तीन किलोमीटर प्रति घंटे। सिंपल। अब क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक नाविक शांत जल में पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चला सकता है, ठीक है, शांत जल में, ठीक है। यानी कि हम क्या कह सकते हैं, अगर शांत जल की बात कर रहा है यानी कि स्पीड ऑफ स्पीड ऑफ बोट, यानी कि क्या कह सकते हैं, शांत जल में नाव की चाल, नाव की चाल बिल्कुल कितना है भाई, वो पांच किलोमीटर प्रति घंटे। सिंपल, समझ में आ रहा है। नाव की चाल आपको दे रखा है पांच किलोमीटर प्रति घंटे और यहां पर धारा की चाल दे रखा है तीन किलोमीटर प्रति घंटा। तो अब क्या कह रहा है, कह रहा है कि बहाव के विरुद्ध, ध्यान से देखना, बहाव के विरुद्ध यानी अपोजिट डायरेक्शन में, कौन से अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन की बात कर रहा है यहाँ पे, यानी कि बहाव के विरुद्ध, ठीक। अगर बहाव के विरुद्ध बात कर रहा है तो सिंपल सी बात है अपोजिट डायरेक्शन, और अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता था, उनकी जो स्पीड थी वो घट जाती थी, सिंपल सी बात है। तो हमने क्या कहा, x माइनस वाई, और x क्या है यहाँ पर नाव की चाल, और y क्या है हमारी धारा की चाल। सिंपल सी बात है। हमने क्या किया, फिर इसमें क्या करना था, बहाव के विरुद्ध नाविक की चाल ज्ञात करनी थी। तो सिंपल सी बात है, यही x माइनस वाई लगा दो, फाइव माइनस थ्री कर दो, five minus three is equal to two kilometre per hour, ठीक है, टू किलोमीटर पर आवर। हो सकता है इधर ना दिखे तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे लिख दे रहा हूँ, ठीक है।
अपोजिट डायरेक्शन की बात कर रहे हैं ना, अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, x माइनस वाई, और x माइनस वाई का मतलब क्या है, five minus three is equal to two kilometre per hour. समझ में आया? बातें समझ में आई कि नहीं? जो पॉइंट हमने दिया वो सारे के सारे पॉइंट यहाँ से एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि जो फॉर्मूले पे बेस्ड होता है एकदम, समझ रहे हो। और हाँ, थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है खुद को कि वहाँ से जो पॉइंट निकल के आ रही है वो सही है या गलत है, सारी बातें समझ रहे हो। तो <clears throat> ये है आपका पहला क्वेश्चन जो कि आपके प्रैक्टिस के लिए, मतलब कह सकते हो समझने के लिए बहुत बढ़िया था, ठीक है। चलो अब आगे बात करें, अब आगे बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं, देखते हैं वो कैसा क्वेश्चन है भाई, ठीक। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखना, ये बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके नाम से लिख सकते हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको ध्यान से देखना, कहीं ना कहीं पूछा जाएगा ज़रूर, या तो polytechnic में पूछा जाएगा या तो iert, दोनों में कहीं ना कहीं पूछा जाएगा। एक व्यक्ति एक समान गति से तैरते हुए, ठीक है, एक व्यक्ति है जो कि समान गति से तैरता है, यानी कि स्पीड उसकी कांस्टेंट है, ठीक है, धारा की दिशा में तैरते हुए, धारा की दिशा में, धारा की दिशा में यानी कि सेम डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन बात कर रहा है, धारा की दिशा और उसकी दिशा सेम है, ठीक है, तो वहाँ सेम डायरेक्शन में कितना किलोमीटर चलता है भाई, पाँच घंटे में बीस किलोमीटर, कितना, पाँच बीस घंटे में टाइम ले रहा है बीस घंटा और पाँच किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है, ठीक है, पाँच किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है, सिंपल सी बात है। फिर कह रहा है कि तथा इतने ही समय में धारा के विपरीत दिशा में, धारा के विपरीत दिशा में दस किलोमीटर तैर पाता है। ध्यान से देखना, अब अपोजिट डायरेक्शन की बात कर रहा है, अपोजिट डायरेक्शन की बात कर रहा है, कह रहा है कि अपोजिट डायरेक्शन में यानी कि धारा के विपरीत दिशा में आपका वो सेम टाइम ले रहा है, यानी कि बीस ही घंटे में आपका कितना दूरी तय कर रहा है, सॉरी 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 यहाँ से एक मिस्टेक हो गई, यहाँ पर पाँच घंटे में बीस किलोमीटर चल रहा था, पाँच घंटे में बीस किलोमीटर, ठीक है, और यहाँ पर पाँच ही घंटे में कितना चल रहा है, दस किलोमीटर, सिंपल सी। अब देखो सेम डायरेक्शन में पाँच घंटे में बीस किलोमीटर और अपोजिट डायरेक्शन में पाँच घंटे में दस किलोमीटर, समझ में आ रहा है कुछ बात? यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में क्या हो रहा है कि उसको अपोज कर रहा है, बिल्कुल, कौन, धारा की दिशा अपोज कर रही है उसको, सिंपल सी बात। तो फिर क्या कह रहा है कि <clears throat> 10 किलोमीटर तैर पाता है, चलो ठीक है। तो धारा का धारा के बहाव की चाल बताइए, यानी कि हमें क्या बताना है, हमें बताना है स्पीड ऑफ स्ट्रीम। क्या बताना है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम, यानी कि धारा की चाल बतानी है, धारा की चाल बतानी है, सिंपल सी बात है। और धारा की चाल बतानी है तो उसके लिए सबसे पहला काम क्या करना होगा, सेम डायरेक्शन में ये बताओ कि इसकी स्पीड क्या है, सेम डायरेक्शन में इसकी स्पीड क्या है। तो सेम डायरेक्शन में स्पीड हम लोग निकालेंगे यहाँ से, सेम डायरेक्शन की बात कर रहे हैं ना, सेम डायरेक्शन में देखो यहाँ आपको टाइम दे रखा है, यहाँ आपको डिस्टेंस दे रखा है, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम कितना आ गया भाई, फोर किलोमीटर पर आवर, ठीक है, सेम डायरेक्शन में। अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में कितना दे रखा है ये, पाँच और दस, ठीक है, यानी कि दस बटे पाँच, ये कितना आ गया, दो kilometre per hour. Simple, same direction में चार किलोमीटर पर आवर चल रहा है और अपोजिट डायरेक्शन में दो kilometre per hour. Same direction का मतलब क्या होता था, एक्स प्लस वाई, ठीक है, और अपोजिट डायरेक्शन में यानी कि एक्स माइनस वाई, सिंपल सी बात है। यानी कि हमने क्या कहा, एक्स प्लस वाई बराबर चार किलोमीटर, कितना, चार किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और x minus y is equal to two kilometre per hour. Simple सी बात है। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट और ये इक्वेशन नंबर सेकंड। अब यहाँ से x और y का मान निकालना है, सिंपल सी बात है। तो y का कैंसिल आउट हो गया यहाँ पे, यहाँ टू एक्स बराबर सिक्स, x बराबर थ्री किलोमीटर पर आवर, यानी कि जो x यानी क्या यहाँ पर क्या है, x आपका क्या है, नाव की चाल, ठीक है। अब धारा की चाल हमें ज्ञात करनी है भाई, धारा की चाल, तो धारा हमारा क्या था, y था, तो अब धारा यहाँ से निकालो, धारा की चाल यहाँ पर क्या हो जाएगा, y is equal to four minus three is equal to one kilometre per hour. यानी कि जो नाव धारा की चाल है, क्या जो धारा की चाल है वो आपकी है आपका एक किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो चल रही है। यही आपका आंसर हो जाएगा। बातें समझ में आई, नहीं समझ में आई कोई बात नहीं, एक बार मैं फिर से समझा रहा हूं आपको, ध्यान से सुनना, कोई भी चीजें स्किप मत करना। इसमें क्या किया था, ध्यान से सुनना। कह रहा है कि सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में कुछ इस इतने टाइम में यानी कि पाँच घंटे में वो बीस किलोमीटर चलता है, अपोजिट डायरेक्शन में वो पाँच ही घंटे में दस किलोमीटर चलता है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सेम डायरेक्शन में उसकी स्पीड निकाल लेंगे, यानी x plus y, opposite direction में हम लोग निकालेंगे यानी कि x माइनस वाई कितना हो गया हमारा, उस हिसाब से स्पीड हम लोग निकालें। और जब निकाल लिए तो सेम डायरेक्शन में चार किलोमीटर चार किलोमीटर पर आवर चला और यहाँ पर अपोजिट डायरेक्शन में दो किलोमीटर पर आवर। तो हमने क्या किया कि यहाँ पर दो इक्वेशन बन गए, ठीक है, एक सेम डायरेक्शन और एक अपोजिट डायरेक्शन, क्योंकि उसने पर्टिकुलर तो दिया नहीं था, हमें पर्टिकुलर निकालना था, ठीक है। उसने केवल कहा था कि सेम डायरेक्शन और अपोजिट डायरेक्शन, इन दोनों में दो इक्वेशन बना दिया, और दो इक्वेशन बनाने के बाद आपको क्या किया, एक्स और वाई का वैल्यू निकालने के लिए कह दिया। सिंपल से बात था, ठीक है, समझ में आ गया। यहाँ से x plus y, x minus y दोनों में आप निकाल सकते हैं एक्स माइनस एक्स और वाई का मान, ठीक है, समझ में आया। चलो ये तो बढ़िया क्वेश्चन था, यहाँ बातें समझ में आई, ठीक। तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपके बढ़िया बढ़िया बनते हैं। अब आगे बढ़ें, अब इन सभी को देखो, आज की क्लास में वो मैं दो चार दो चार ही क्वेश्चन कराऊंगा, लेकिन ये सारे के क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट थे खैर। लेकिन और मेन पॉइंट क्या है कि अब आप प्रैक्टिस करोगे, क्या करोगे, प्रैक्टिस करोगे। ये वीडियो देखने के बाद आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। सारे क्वेश्चंस का एक मतलब एक बार रिवाइज कर लेना, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है कि आप जाओगे प्रैक्टिस करोगे तो वहाँ से सारे क्वेश्चन जितने भी आप बना सकते हो बनाओ, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक। तो यही क्वेश्चन करने का एक और बहुत भी बढ़िया ट्रिक है। यही क्वेश्चन जो मैंने करवाया अभी, वो क्वेश्चन जो है उसी को करने का मैं एक बहुत ही ट्रिक बता रहा हूँ, छोटा सा है, बस उसको ध्यान से सुनना, कॉन्सेप्ट है एक तरीके से। मैं इसको क्या कहता हूँ कि इसमें ट्रिक का कैसे, अगर आपको कुछ नहीं, आप यहाँ जितनी मैंने बातें बताई कि उसमें एक क्वेश्चन बनता है उसको सॉल्व करो, मैंने क्या कहा था कि मैं जब भी कराता हूँ तो पहले बेसिक कराता हूँ, फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा ट्रिक देता हूँ, ताकि आपको जो फॉर्मूला है वो डायरेक्ट लगा के आप आंसर दो मिनट में निकाल सको, यानी एक सेकंड में, मतलब दस सेकंड में निकाल सको, या फिर <clears throat> आधा आधे मिनट में निकाल सको, ठीक है। तो यहीं पर मैं एक यही वाली ट्रिक बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। मैंने कहा एक बेसिक क्वेश्चन, फिर उसके बाद उसके बाद उसमें क्या है आपका ट्रिक। तो इसमें क्या कहता है, मैंने क्या कहा, नाव की चाल, मतलब यहां पर क्या है, सेम डायरेक्शन में नाव की चाल सेम डायरेक्शन में कितना दिया था, मान लो सेम डायरेक्शन में नाव की चाल मैं मान लेता हूँ, लेट कर लेता हूँ, मान लो एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में अगर हम बात करें तो वाई किलोमीटर पर आवर, ठीक है भाई। सेम डायरेक्शन में जो चाल है वो आपका, यानी कि धारा की दिशा में नाव का चाल कितना है, x kilometre per hour, opposite direction में क्या है आपका वाई किलोमीटर पर आवर। तो मैं यहीं पर कह देता हूं कि अगर सेम और अपोजिट दे रखा है ना आपको, यानी कि समान दिशा और अब विपरीत दिशा में अगर आपको दे रखा है तो बस कुछ नहीं करना है भाई। यहाँ से देखो तो यहाँ से पहला क्वेश्चन बनता है, दूसरा क्वेश्चन बनता है। देखो दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। पहला तो शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल यानी एक्स का मान, और <clears throat> मतलब जो हम लोग एक्स पहले जो फाइंड आउट किया अभी थोड़ी देर पहले, तो मैं क्या कर रहा हूँ, शांत जल में, शांत जल में नाव की चाल, नाव की चाल, ठीक। और दूसरा क्या है, धारा की चाल, ठीक है, धारा की चाल। तो यही दो पॉइंट हमें फाइंड आउट करना होता है। और जब यही दो पॉइंट फाइंड आउट करना होता है तो सिंपल सा एक बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है, इसको ध्यान से देखना। हम कहते हैं कि अगर शांत जल में नाव की चाल पूछ रहा है तो x plus y by two कर दो। क्या कर दो, x plus y by two पर किलोमीटर पर आवर, यही आपकी शांत जल में नाव की चाल हो जाएगी। और दूसरा हम कह रहे हैं कि धारा की चाल ना, तो x माइनस वाई कर दो। क्या कर दो, x minus y by two, ठीक है, किलोमीटर पर आवर। अब ये बात सर पची नहीं कुछ हमें, सर वैल्यू आप पुट करके दिखा दो, सिंपल सी बात है। तो हम लोग जब निकाले थे वहां पर तो सेम डायरेक्शन में जो नाव की चाल थी वो कितनी थी, चार किलोमीटर पर आवर, और जो अपोजिट डायरेक्शन में किया था वो था हमारा दो किलोमीटर पर आवर। सिंपल सी बात है, यही किया, यही निकाला था ना हम लोगों ने, यानी x प्लस वाई और x माइनस वाई का वैल्यू तो यही निकाला था हमने। तो सिंपल सी बात है भाई, आप लोग यहाँ पुट कर दो, x प्लस वाई है तो यहाँ पर x <clears throat> शांत जल में या ये x यहाँ पर क्या है, x और y, हमने क्या कहा x बराबर चार और y बराबर दो मान लिए, ठीक है। तो यहाँ पर चार प्लस दो बटे दो कितना हो जाएगा, छः बटे दो यानी कि तीन किलोमीटर पर आवर। ये किसकी है, शांत जल में नाव की चाल है, ठीक है। और धारा की चाल, धारा की चाल चार माइनस दो बटे दो यानी कि कितना हो गया, दो बटे दो यानी कि एक किलोमीटर पर आवर। अब समझ में आया, समझ में आया कि नहीं आपको? यही इसीलिए मैंने कहा कि बेसिक पहले फिर उसके बाद ये बात, क्योंकि अगर ये बात अगर मैं पहले कर देता तो आप इसको इस पे ही अटक जाते, बेसिक आपको पता ही नहीं चलता, और बेसिक जब ना पता चलता तो आपको दिक्कत होती। जानते हो कैसे, अगर यही सवाल थोड़ा सा घुमा के अगर आपसे पूछ लेता, ठीक है, तो आप वहीं जाके फंस जाते। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा बेसिक पे ध्यान दो पहले, फिर उसके बाद ट्रिक पे जाओ। तो अब यहाँ से आपको सारे पॉइंट एक एक करके मिल गए, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूले आप नोट करके रखना, ठीक है, जो पहले बताया उसके बाद अभी बेसिक। अब यही दोनों फॉर्मूले पे ही आपका क्वेश्चन बनेगा, सिंपल सा बात है। समझ में आया? चलो, तो <clears throat> इस पे अब एक डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन भी ऐसे भी डायरेक्ट बन जाता है, ठीक है। सीधे क्वेश्चन अगर मैं कह दूं आपके लिए, <clears throat> मैं एक थोड़ा सा इस पे भी दिखा दे रहा हूं एक क्वेश्चन बेसिक एकदम, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं दिखा रहा हूं इसको, ठीक है। इसको कहीं क्वेश्चन आपको मैं मतलब बेसिक एकदम है, ठीक है, इसको ध्यान से देखना। मैं कहता हूं कि अगर धारा की चाल मैं कह देता हूं, धारा की मतलब नाव की चाल धारा की दिशा में, धारा की दिशा में यानी कि सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में अगर मैंने कह दिया कि 10 किलोमीटर पर आवर है, कितना, 10 किलोमीटर पर आवर है, और अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में यानी कि विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में 6 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो यहां से हम सीधे सीधे कह सकते हैं भाई x हम इसको मान लेते हैं और इसको हम मान लेते हैं y, तो सिंपल सी बात है। तो यहां पर पहला क्वेश्चन बनता है शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल तो यहाँ पर नाव की चाल मैं सीधे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, शांत जल में नाव की चाल आप लोग लिख लेना। तो ये क्या हो जाएगा, x plus y by two, ठीक है। तो यहाँ पर दस प्लस छः बटे दो यानी कि सोलह बटे दो यानी कि आठ किलोमीटर पर आवर, सिंपल। और दूसरी की मैं बात करूं धारा की चाल, धारा की चाल अलग अलग एकदम, ठीक है। तो ये हो जाएगा x minus y by two यानी कि दस माइनस छः बटे दो यानी कि चार बटे दो यानी कि दो किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ से समझ में आ जाता होगा आपको कि ये पॉइंट जो है बेसिक है, ठीक है। बस ट्रिक यहाँ से थोड़ा सा देखने में लग रहा है कि हाँ सर ये तो बहुत आसान था, इसको तो हम यूं कर सकते थे, यूं चुटकी बजा के, लेकिन बात क्या थी कि पहले बेसिक, पहले बेसिक, ठीक है। आगे बढ़े। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में सबसे आखिरी और सबसे बढ़िया क्वेश्चन मैं इसकी बात कर रहा हूं। ये टाइप क्वेश्चन मतलब बेसिक से एकदम क्लियर होता है, समझ रहे हो, एकदम बेसिक से, उसको थोड़ा नोट कर लेना, फिर आगे बात करेंगे, ठीक है। देखो अब आपके <clears throat> स्क्रीन पर एक बढ़िया सा क्वेश्चन दिख रहा होगा, ध्यान से देखना। उसमें लिखा है कि एक व्यक्ति नाव को आठ किलोमीटर बहाव के विपरीत ले जाता है, ठीक है। एक व्यक्ति जो है नाव को आठ किलोमीटर बहाव के विपरीत ले जाता है एवं वापस ले आता है, यानी कि एक बार जाता है और एक बार वापस ले आता है, यानी कि एक बार वो अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, किसमें, अपोजिट डायरेक्शन में, और, और दूसरी बार में वो सेम डायरेक्शन में वापस आ रहा है। भाई अपोज क्या करता है, अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो जब आएगा वापस तो वो सेम ही तो होगा ना, सेम डायरेक्शन में ही तो होगा। अब नदी अपनी नदी अपनी दिशा तो बदल नहीं सकती, वो जो धारा है वो अपनी दिशा तो बदल नहीं सकता, केवल नाव ही है जो अपनी दिशा बदल सकता है, ठीक है। तो भाई नाव ने क्या कहा, एक बार विपरीत दिशा में गया और दूसरी बार जब वापस लौटा तो सेम डायरेक्शन में, ठीक है, सिंपल बात है। फिर कह रहा है कि बहाव दो किलोमीटर प्रति घंटा है। यहां पर धारा की चाल जो दे रखा है, धारा की चाल है आपके पास कितनी, दो किलोमीटर पर घंटे, ठीक है। धारा की चाल यानी कि स्पीड ऑफ स्ट्रीम आपको दे रखा है दो किलोमीटर प्रति घंटे। अब हम बात करें आगे, तो इस दोहरी यात्रा में, दोहरी यात्रा यानी कि एक बार जाना और एक बार वापस आना, ठीक है। इस दोहरी यात्रा में दो घंटे आठ मिनट का समय लगता है। कितना, दो घंटे आठ, यानी कि टोटल टाइम, टोटल टाइम आपको दे रखा है कितना, दो घंटे प्लस आठ मिनट। अब पहले ये बताओ कि अगर हम इसको घंटे में कन्वर्ट करें, अगर हम इसको घंटे में कन्वर्ट करें आठ मिनट को, तो कैसे हो करोगे बताओ। ये हो जाएगा दो प्लस आठ बटे साठ हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये हो जाएगा <clears throat> चार दूनी आठ, पंद्रह चौका साठ, ठीक है। और ये हो जाएगा कितना, बत्तीस बटे, यानी कि पंद्रह दूना तीस, दो बत्तीस, हाँ ये हो जाएगा आपका बत्तीस बटे पंद्रह, ये घंटे हो गए, ठीक है।
बत्तीस बटे पंद्रह, सिंपल, कोई दिक्कत बात है नहीं। अब घंटे में कन्वर्ट कर लिया हमने, हमें टोटल टाइम पता चल गया, सिंपल। तो अब क्या कह रहा है, कह रहा है कि तो ठहरे पानी में नाव की, पानी में किस गति से नाव चलाएगा, यानी कि शांत जल में नाव की चाल पूछ रहा है, बस सिंपल सी बात है। धारा की चाल दे रखा है और कह रहा है कि टोटल टाइम इतना लग रहा है, सेम अपोजिट डायरेक्शन और सेम डायरेक्शन में गया, यानी कि <clears throat> सीधे कह रहा है कि नाव की शांत जल में, शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल हमें बताना है, सिंपल सी बात है। तो शांत जल में नाव का चाल अगर हमें ज्ञात करना हो तो क्या करना पड़ेगा, सबसे बेसिक पे ध्यान से देखना, बेसिक एकदम, यहाँ से बेसिक से ही क्वेश्चन बहुत ही आसान से हो, आसानी से हो जाएगा। पहले ये बताओ कि अगर सेम डायरेक्शन में गए तो क्या स्पीड होगी, अपोजिट डायरेक्शन में गए तो क्या स्पीड होगी। तो स्पीड का मतलब क्या होता है, दूरी बटे चाल, सॉरी दूरी बटे समय, ठीक है भाई। चाल बराबर दूरी बटे यानी डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, सिंपल सी बात है ना। तो एक काम करते हैं, टोटल टाइम हम कैलकुलेट करते हैं। क्या करते हैं, टोटल टाइम कैलकुलेट करते हैं। तो यहां से क्या निकलेगा हमारा, ध्यान से देखना, धारा की चाल पता है और टोटल टाइम पता है, तो यहां से हम क्या करेंगे, टोटल टाइम कैलकुलेट करते हैं, हम टाइम के हिसाब से चलेंगे, यानी कि टोटल टाइम बराबर जाने का समय प्लस आने का समय, सिंपल सी बात है ना। तो टोटल टाइम बराबर हम यहाँ लिख सकते हैं, हम इसको हटा रहे हैं थो, थोड़ा सा, मेन मेन पॉइंट पता चल गया है, इसको आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आगे मैं बढ़ूँ, ठीक है, थोड़ा सा तो ध्यान में रखना, इसको थोड़ा सा मैं हटा रहा हूँ। इसमें जो टोटल टाइम था, टोटल टाइम बत्तीस बटे पंद्रह घंटे था, ठीक है। अब यहाँ पर टोटल डिस्टेंस कितना है भाई, ये बताओ डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस आठ किलोमीटर ही है, ठीक है, एक तरफ का, केवल एक तरफ का, और दोनों तरफ का आठ प्लस आठ यानी सोलह किलोमीटर। तो हम अलग अलग लेके चलेंगे, पहले हम जाने का समय लेंगे, यानी कि टोटल टाइम कैसे लगा, टोटल टाइम बराबर क्या हो जाएगा, जाने का समय, जाने में लगा समय, या फिर ठीक है जाने में लगा समय, ठीक है, जाने में लगा समय प्लस वापस आने में लगा समय, ठीक है, वापस आने में लगा समय। अगर ये दोनों पॉइंट अगर आप कैलकुलेट कर लेते हो तो आपका आंसर यूं निकलेगा, ठीक है, यूं। तो आप कैसे कैसे निकलेगा, ध्यान से देखना। हमने टोटल टाइम लिख दिया बत्तीस बटे पंद्रह। पहले ये बताओ कि जाने में लगा समय क्या हो सकता है भाई, दूरी बटे चाल हो सकता है, सिंपल सी बात है, ठीक है, दूरी बटे चाल हो सकता है। और हमें शांत जल में नाव की चाल हमें पता तो है नहीं, शांत जल में नाव की चाल तो पता है नहीं, और जब शांत जल में नाव की चाल हमें नहीं पता है तो हम क्या कर सकते हैं भाई, सेम डायरेक्शन में क्या हो सकता है, देखो हम मान लेते हैं यहीं पर, यहीं पर मानते हैं, चलो यहीं पर मानते हैं, हम कर लेते हैं कि लेट नाव की चाल शांत जल में, नाव की चाल जो है x किलोमीटर है, ठीक है, प्रति घंटे, ठीक है, x किलोमीटर प्रति घंटे है। तो ये बताओ सेम डायरेक्शन में क्या होगा, सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में क्या हो सकता है, x प्लस टू, बिल्कुल, यानी कि धारा की चाल प्लस नाव की चाल, वही तो होगा। और अपोजिट डायरेक्शन में क्या हो सकता है, अपोजिट डायरेक्शन में क्या हो सकता है, अपोजिट डायरेक्शन में नाव की चाल क्या हो सकती है भाई, अपोजिट डायरेक्शन में क्या हो सकता है, x माइनस टू, ठीक है, ये किलोमीटर प्रति घंटे, किलोमीटर प्रति घंटे, सिंपल। सेम डायरेक्शन में x plus two, opposite direction में x माइनस टू, यानी कि अब नाव की चाल हमें पता है कि x किलोमीटर प्रति घंटे है और सेम डायरेक्शन में दो x प्लस टू है और अपोजिट डायरेक्शन में है आपका x माइनस टू। तो अब हमें यहाँ से निकाल लेना चाहिए। अब हमें स्पीड पता है, अब हमें क्या निकालना होगा, टोटल टाइम कितना है बत्तीस बटे पंद्रह, जाने में लगा समय, जाने में लगा समय क्या होगा, दूरी बटे चाल होगा। तो ये बताओ जान जाते वक्त कौन से डायरेक्शन में था, अपोजिट डायरेक्शन में था ना, तो मैं क्या करता हूँ आठ किलोमीटर ही चलता है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में था तो x माइनस टू प्लस उसके बाद वापस आने में लगा समय, वापस आने में यानी कि आठ किलोमीटर ही चला लेकिन वापस आ, आते वक्त कौन से डायरेक्शन में था, सेम डायरेक्शन में, तो x प्लस टू, सिंपल। तो अब यहां से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। अब जब यहां से आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो मैं थोड़ा सा यहां से लिखता हूं, देखो अब यहां से मैं क्या कर सकता हूं, ऊपर ऊपर मैं आठ कॉमन ले सकता हूं, ठीक है, तो ये हो जाएगा आठ आठ कॉमन ले लिया, आठ चौक बत्तीस हो गया, ठीक। तो यहां से क्या आ गया चार बटे पंद्रह, सिंपल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। अब जब चार बटे पंद्रह हो गया तो अब क्या कर सकते हैं हम, यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें, सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, एलसीएम ले सकते हैं, एलसीएम लेके फिर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा हमारा चार बटे पंद्रह बराबर क्या हो जाएगा x plus two plus x minus two whole divided by ये क्या हो जाएगा हमारा x, यानी कि a माइनस बी और a प्लस बी दोनों का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा a square minus b square, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्या हमारा एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ठीक। तो यहाँ से minus two minus two cancel और फिर उसके बाद यहाँ बचा हमारा क्या टू एक्स, यानी कि फोर बाई, मैं यहाँ लिख सकता हूँ, ठीक है, four by fifteen is equal to ये हो जाएगा two x whole divided by x square minus four. तो यहाँ से टू से गया, ये हमारा गया, ठीक है, दो बार गया, ठीक है। अब यहाँ दो दो पंद्रह हो गया। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद ये क्या आ जाएगा हमारा टू एक्स स्क्वायर, क्या आ जाएगा two x square minus fifteen x minus eight is equal to zero. ये पूरा इक्वेशन बन गया, ठीक है। अब जब ये इक्वेशन बन गया तो आपको सॉल्व करने में कोई दिक्कत तो होनी नहीं चाहिए। तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं भाई, इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, सोलह। सोलह को ऐसे दो भागों में बांटो कि यहाँ पर हमें जोड़ने के बाद पंद्रह आ जाए तो हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, माइनस में चाहिए तो सोलह माइनस पंद्रह आ जाए, ठीक है, सोलह माइनस एक, ठीक है, सोलह माइनस एक। तो इस तरीके से हम करेंगे तो अपना काम बन जाएगा। तो यहाँ से हम दो स्टेप बताते थे, दो स्टेप बताए थे ना सॉल्व करने का मेथड, दो स्टेप बताए थे। एक तो चेंज द साइन, यानी कि एक में क्या हो जाता है, इस तरीके से करेंगे, ध्यान से देखना, में लगा समय। तो यहाँ से सोलह और एक, ठीक है, तो यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स प्लस एक्स माइनस आठ इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, टू एक्स कॉमन लेते हैं, यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक्स माइनस आठ आ जाएगा एक ब्रैकेट में, प्लस यहाँ से एक कॉमन लेंगे और यहाँ से एक्स माइनस आठ आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो। यहाँ से क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन और एक हो जाएगा एक्स माइनस आठ इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से दो वैल्यू निकलेंगे, कौन कौन से, एक तो एक्स का वैल्यू निकलेगा माइनस वन बाई टू और दूसरा निकलेगा आठ। तो आंसर कौन सा होना चाहिए, पॉजिटिव वाला, सिंपल सी बात है, हमें माइनस तो कोई आंसर चाहिए नहीं, तो पॉजिटिव वाला आंसर होगा आपका, सिंपल सी बात है। सर बहुत लंबा गया है, सर एक बार फिर से समझा दीजिए, बहुत कंफ्यूजिंग है। कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, समझने की बात है ना, तो ध्यान से समझो, एक बार फिर से देखो कि पॉइंट वाली बात क्या कह रहा हूं मैं। सर आपने कई चीज़ों को एक साथ मिक्स कर दिया, समझ में ही नहीं आ रहा है। कोई बात नहीं भाई, कोई बात नहीं, इधर इधर देखो, इधर देखो, डिस्टेंस आपको आठ किलोमीटर जाना है, वापस आना है। टोटल टाइम कितना लग रहा है, टोटल टाइम लग रहा है बत्तीस बटे पंद्रह घंटे, बत्तीस बटे पंद्रह यानी कि दो घंटे आठ मिनट, सिंपल सी बात है। अब धारा की चाल आपको दे रखा है कितना, दो किलोमीटर। अब हमने क्या कहा कि मान लेते हैं कि नाव की चाल कुछ एक्स किलोमीटर प्रति घंटे होगी, ठीक है। तो हमने क्या किया कि धारा की चाल और नाव की चाल तो हमें अब मान ही लिया है, तो ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, सेम डायरेक्शन में पता करना है। सेम डायरेक्शन में कितना होगा, एक्स प्लस टू, और अपोजिट डायरेक्शन में एक्स माइनस टू, यानी कि इतना स्पीड से हम लोग अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है, और वापस आ रहे हैं तो इस स्पीड से, ठीक है। तो स्पीड हमें पता चल गया, टोटल टाइम पता है, किलोमीटर पता है। भाई ये बताओ कि टोटल टाइम बराबर क्या होता है, टोटल टाइम बराबर जाने में लगा समय प्लस आने में से वापस आने में लगा समय, यानी कि हमारा जाने में लगा समय कितना हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है, यानी कि जाने में लगा जो जो जिस चाल से आप जा रहे हो उस चाल के, फिर उसके बाद टोटल डिस्टेंस अपॉन स्पीड। आप इसको कैलकुलेट करोगे, कैलकुलेट करने के बाद जो x का मान आएगा उसमें पॉजिटिव आंसर आप लेके चलोगे, यानी कि पॉजिटिव आंसर ही आपको कंसीडर करना है, ठीक है। यहाँ तक आपका ये क्वेश्चन खत्म हो जाता है और ये क्वेश्चन आपका एकदम सबमिट हो जाता है। तो अब ये हो गया आपका खत्म, ठीक है। नाव से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे इसी टाइप के बनते हैं। अब आप क्या करोगे, प्रैक्टिस करोगे रूम पे जाके, ठीक है, अपना जो जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। और यहीं पर आपका चाल, दूरी और समय खत्म होता है, ठीक है। पूरा कंप्लीट चैप्टर हो गया। अब मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you very much and take care.